हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका PKR ELECTRICAL ENGINEERING channel में। आज हम लोग देखने वाले हैं बेसिक ELECTRICAL ENGINEERING का एमसीक्यू नंबर चार AC Fundamental से।
अगर हमारे आप चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें PKR ELECTRICAL ENGINEERING को, एंड दोस्तों के साथ शेयर करें, एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलें हमारे नए updated नोटिफिकेशन के लिए। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, तो हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या कह रहा है, which of the following is are correct, मतलब इनमें से कौन सा सही है। तो चूँकि हम लोग दोस्तों जानते हैं यहाँ पे दिया हुआ है, इसे यहाँ, यहाँ पे हम लोग देखेंगे चूँकि एन बराबर क्या होता है, हम लोगों का फार्मूला होता है स्पीड बराबर एक सौ बीस एफ बाई पी। ठीक है दोस्तों, तो इसमें हम लोग देखेंगे ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है what will be the highest speed at which a sixty hertz generator can be operated. Sixty hertz पर जनरेटेड ऑपरेटर की हाईएस्ट स्पीड क्या हो सकती है वो पूछ रहा है। तो चूंकि हम लोग जानते हैं, अभी हम लोगों ने पिछले, पीछे अभी पिछले क्वेश्चन में देखा कि स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, जो एन बराबर होता है एक सौ बीस एफ बाई पी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम लोग स्पीड निकालनी है तो एक सौ बीस एंड फ्रिक्वेंसी का मान दिया है कितना, सिक्सटी हर्ट्ज, तो एक सौ बीस into sixty and P, P मतलब नंबर ऑफ पोल्स। तो किसी भी जनरेटर में नंबर ऑफ पोल्स मिनिमम कितने हो सकते हैं, दो। ठीक है दोस्तों, मिनिमम नंबर ऑफ पोल्स दो हो सकते हैं। तो मिनिमम नंबर ऑफ पोल्स लेंगे तो हमको हाईएस्ट स्पीड ऑफ जनरेटर मिलेगी कि उसमें कितनी हाईएस्ट स्पीड तक वो जनरेटर चल सकता है। तो यहाँ से हम लोग निकाल लेंगे, टू से सिक्सटी को काटेंगे थर्टी बार, तो यहाँ पे हम लोगों का स्पीड आ जाएगी वन ट्वेंटी इंटू थर्टी हो जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड। ठीक है दोस्तों, छत्तीस सौ रेवोल्यूशन पर मिनट आ जाएगा ये। ठीक है, तो इसमें मैक्सिमम स्पीड क्या हो सकती है जनरेटर की, साठ हर्ट्ज जनरेटर की, छत्तीस सौ रेवोल्यूशन पर मिनट। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन कह रहा है calculate frequency if the speed in revolution per minute of two pole alternators is तीन हज़ार आर पी एम। तो अब यहाँ पे फ्रिक्वेंसी हम लोगों को कैलकुलेट करना है। तीन हज़ार आर पी एम पे कोई अल्टरनेटर चल रहा है और उसके पोल नंबर ऑफ पोल्स हैं टू, तो यहाँ से हम लोग अल्टरनेटर की स्पीड के लिए हम लोग देखेंगे एन बराबर एक सौ बीस एफ, वही फार्मूला लगाएंगे एफ बाई पी। तो यहाँ से हम लोगों को एन दिया है कितना, तीन हज़ार, तो एन हो जाएगा तीन हज़ार एंड एक सौ बीस। यहाँ पे फ्रिक्वेंसी पूछ रहा है तो फ्रिक्वेंसी मतलब एफ पूछ रहा है एंड पी बराबर टू पोल दिया है, तो यहाँ से हम लोग टू से वन ट्वेंटी को काटेंगे, सिक्सटी बार कट जाएगा एंड सिक्सटी से इसको काट देंगे तो कितनी बार कट जाएगा, फिफ्टी बार। ठीक है दोस्तों, तो एफ बराबर कितना आ जाएगा, पचास हर्ट्ज। तो फ्रिक्वेंसी हो जाएगी इसकी पचास हर्ट्ज। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है why is why it is not possible to state the value of an alternating quantity as simple as state for a DC quantity। मतलब अल्टरनेटिंग क्वांटिटी वो बोल रहा है कि जो डीसी क्वांटिटी है उसमें एक सिंपल डीसी क्वांटिटी में क्या पॉसिबल नहीं है एक एसी क्वांटिटी की अपेक्षा, वो पूछ रहा है। तो चूँकि हम लोग जानते हैं कि जो एसी क्वांटिटी होती है वो हम लोगों की रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, एक साइन वेव में रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है दोस्तों, जिसका एम्पलीट्यूड एंड आयाम समय के साथ परिवर्तित होता है। ठीक है, एंड जो डीसी होती है वो हमारी समय के साथ कांस्टेंट रहती है, समय के साथ कांस्टेंट रहती है। तो इनमें यही रिप्रेजेंटेशन स्टेट होती है क्वांटिटी की क्या स्टेट रहेगी डीसी क्वांटिटी की, जो एसी क्वांटिटी में जो नहीं होती डीसी क्वांटिटी क्या होता है कि alternating quantity varies in magnitude and reverse its direction at regular interval. जो अल्टरनेटिंग क्वांटिटी होती है वो समय के साथ अपने मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन को रिवर्स करती है। ठीक है दोस्तों, समय के साथ वो अपनी जो डायरेक्शन है उसको भी बदलती है एंड मैग्नीट्यूड को भी अपना जो मैग्नीट्यूड है वो दोनों रिवर्स करती है। ठीक है, पहले पॉजिटिव फिर नेगेटिव हाफ साइकिल में। ठीक है, and the value of alternating quantity is continuously changing. तो चूँकि जो अल्टरनेटिव क्वांटिटी होती है वो कंटिन्यूसली चेंजिंग होती रहती है, मतलब हाफ साइकिल पहले हाफ पॉजिटिव हाफ साइकिल फिर नेगेटिव हाफ साइकिल फिर पॉजिटिव हाफ साइकिल फिर नेगेटिव हाफ साइकिल, इस तरह से साइन वेव के रूप में चलती है। अगला ऑप्शन क्या करेगा, alternating quantity does not varies in magnitude and reverse its direction at regular interval. कि अल्टरनेटिंग क्वांटिटी जो है वो magnitude and magnitude and direction reverse नहीं होती है एंड रेगुलर इंटरवल पे, ये गलत है क्योंकि हर एक अगले इंटरवल पे वो अपना मैग्नीट्यूड एंड आयाम को बदलती रहती है। एक साइकिल पूरी होती है फिर अगली साइकिल में वही मैग्नीट्यूड एंड आयाम चलता है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number A and B दोनों, मतलब ये वाला एंड दोनों। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, वैल्यू। ठीक है दोस्तों, जो इंस्टेंटेनियस वैल्यू होती है किसी भी एसी सर्किट की, किसी भी साइनोसॉइडल वेव का, तो वो क्या होता है कि varies from instant to instant. जैसे कि यहाँ से varies from instant to instant, ठीक है, vary to instant to instant बढ़ती है।
ठीक, and it's denote by small as lower cases letters, किसी भी वी एम या I am instantaneous value को V M and I am, इस तरह से I instantaneous and V instantaneous, and indicate the value of given quantity at that given time. एक फिक्स टाइम पे जो वैल्यू दी जाती है, इंस्टेंट टाइम पर जो वैल्यू होती है उसको हम लोग इंस्टेंटेनियस वैल्यू भी कहते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number all of the above. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि maximum value it is, maximum value is the maximum value of dash attained by in it a cycle. मतलब maximum value is the maximum value attained by in the cycle, मतलब maximum value to maximum value कौन सी साइकिल में, कौन सी क्वांटिटी में अटेंड होती है एक साइकिल द्वारा। तो चूँकि हम लोग जानते हैं डीसी क्वांटिटी तो कांस्टेंट होती है अपने टाइम के प्रति, टाइम के अनुसार कांस्टेंट होती है, इसमें तो कोई मैक्सिमम वैल्यू जो एक फिक्स हो जाती है तो फिक्स ही रहती है। लेकिन maximum value to maximum value जो एसी क्वांटिटी होती है उसमें maximum value to maximum value, maximum positive, positive value to maximum negative value attend, attend होती है एक साइकिल में। ठीक है, maximum value to maximum value attend होती है वन एक साइकिल में। ठीक है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number B, AC quantity, AC quantity. ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, maximum value is also called, मतलब मैक्सिमम वैल्यू को और क्या बोलते हैं। तो हम लोग जानते हैं दोस्तों मैक्सिमम वैल्यू को हम लोग बोलते हैं, मैक्सिमम वैल्यू को हम लोग पीक वैल्यू है तो जानते हैं पीक वैल्यू भी बोलते हैं, एंड क्रीस्ट वैल्यू भी बोलते हैं इसको। तो एंड एम्पलीट्यूड भी होता है, जो मैक्सिमम वैल्यू होता है वो एम्पलीट्यूड मतलब आयाम होता है उसका कि कितना आयाम है, उसको हम लोग आयाम भी बोलते हैं। तो crest value, peak value and amplitude दोनों बोल, तीनों बोल सकते हैं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है कि maximum value of AC quantity is denoted by, मतलब मैक्सिमम वैल्यू को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, किससे डिनोट करते हैं। तो जो मैक्सिमम वैल्यू होती है उसको हम लोग देखते हैं किसी भी सर्किट की, उसको हम लोग डिनोट करते हैं we and maximum के लिए हम लोग उसके, उसके सफिक्स में या उसके सबस्क्रिप्ट में एम लगा देते हैं। तो वी एम या I am, इस तरह से हम लोग उसकी मैक्सिमम वैल्यू को डिनोट करते हैं कैपिटल लेटर के साथ एम लगा के। ठीक है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number small capital letter with subscript M. ठीक है दोस्तों, इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, अगला क्वेश्चन कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है an alternating quantity over a alternating quantity over a given interval is the sum of all instantaneous value divided by the number of value taken over that interval. मतलब जो अल्टरनेटिंग क्वांटिटी है वो एक गिवन इंटरवल में सारी क्वांटिटियों का योग बटे एक, एक, एक ओवर इंटरवल में ली गई एक वैल्यू का डिवाइड करने पर उसको हम लोग क्या बोलेंगे। जैसे कि, जैसे कि किसी भी कन-, अ, किसी भी कंडीशन में हम लोगों को अगर उस चीज़ का एवरेज वैल्यू निकालना होता है तो उसमें टोटल नंबर ऑफ सम जितना भी, अ, जितना भी, अ, जितने भी सारे क्वांटिटी हैं उन सब का योग एंड उनकी टोटल नंबर ऑफ क्वांटिटी, उससे हम लोग भाग दे देते हैं तो एवरेज वैल्यू निकल आती है। तो यहाँ पे alternative quantity over a given interval is the sum of all instantaneous value का sum and divided by the number of value taken over that interval. एक दिए गए इंटरवल में उस वैल्यू का नंबर ऑफ वैल्यूज़ का भाग देंगे तो उससे हम लोगों की क्या निकलेगी, एवरेज वैल्यू। ठीक है दोस्तों, इसका ऑप्शन हो जाएगा एवरेज वैल्यू। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डैश लगा हुआ, डैश स्पेस है, is an equivalent direct current that will produce the same heat in the same time interval in the same resistor as the alternating current. तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जो एक, उम, इक्विवेलेंट डायरेक्शन की करंट है अगर जा रही है किसी भी सेम हीट प्रोड्यूस कर रही है सेम टाइम में एंड सेम रजिस्टर में, तो वो अल्टरनेटिंग करंट की क्या वैल्यू होगी, उस वैल्यू को हम लोग बोलेंगे इफेक्टिव वैल्यू। ठीक है दोस्तों, तो वो हम लोगों की क्या होगी, इफेक्टिव वैल्यू। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है द डोमेस्टिक सप्लाई वोल्टेज 230 volt implies that it is the dash voltage. जो हम लोगों की डोमेस्टिक सप्लाई में घरों में जो वोल्टेज आता है 230 वोल्ट जो सप्लाई आती है वो हम लोगों की किस तरह की होती है, कौन सी वैल्यू होती है, तो वो हम लोगों की होती है, क्योंकि हम लोग जानते हैं डोमेस्टिक या कहीं भी जो पावर हम लोगों की होती है वो आर एम एस वैल्यू, जो वोल्टेज आता है वो आर एम एस वैल्यू होता है। जो 230 वोल्ट है वो आर एम एस वैल्यू वोल्टेज होता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि average value of current over the whole cycle is. जो एवरेज वैल्यू है current over the whole cycle, whole cycle की जो एवरेज वैल्यू होती है वो क्या होती है, क्योंकि हम लोग होल साइकिल की एवरेज वैल्यू निकालेंगे, जैसे होल साइकिल की एवरेज वैल्यू निकालते हैं तो क्या होता है कि ये पॉजिटिव साइकिल का एवरेज एंड ये निगेटिव साइकिल का average, positive cycle and negative cycle, जितना पॉजिटिव साइकिल में उसका एरिया होगा उतना ही निगेटिव साइकिल में इसकी हम लोग जब एवरेज वैल्यू निकालते हैं तो फुल फुल साइकिल की एवरेज वैल्यू हम लोगों को कितनी आ जाती है, जीरो। तो किसी भी साइन वेव की जो एवरेज वैल्यू एक फुल साइकिल की होती है वो होती है जीरो। ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। What will be the average value for any periodic function having a wave symmetrical about horizontal axis over a complete cycle. तो जो एवरेज वैल्यू है एक periodic function having a symmetrical about, मतलब जो सिमेट्रिकल पीरियोडिक फंक्शन है तो वो सिमेट्रिकल पीरियोडिक फंक्शन ये होता है कि वो एक अपने टाइम के आधार, टाइम के अनुसार अपना जो वेव शेप है वो ना बदले एंड पूरी साइकिल में जो पॉजिटिव साइकिल में रहे वही निगेटिव साइकिल में उसका वेव शेप रहे।
कोई भी एक अल्टरनेटिंग क्वांटिटी ले लें, अगर वो अपना सिमेट्रिकल है एंड पीरियोडिक फंक्शन है तो वो अपना वेव शेप ना बदले एंड सेम जैसा पॉजिटिव साइकिल में रहे वैसा नेगेटिव साइकिल में रहे, वो सिमेट्रिकल वेव होगी। तो उसका जो एक पूरी साइकिल का एवरेज वैल्यू होगा, चूँकि ये इसका इसका एरिया एंड इसका एरिया दोनों समान रहेगा पॉजिटिव एंड नेगेटिव में, ठीक है दोस्तों। तो इसका जो एवरेज वैल्यू निकालेंगे पूरा एक साइकिल का, इसका भी जीरो ही आएगा। जो पीरियोडिक फंक्शन होगा, सिमेट्रिकल वेव होगी, उसका एवरेज वैल्यू कंप्लीट साइकिल का कितना होगा, जीरो। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, अगर हमारा आपको ठीक है, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल पी के आर इलेक्ट्रिकल को, पी के आर ELECTRICAL ENGINEERING को सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों के साथ शेयर करें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।